Hello and welcome to Maa Saraswati classes. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे एलपीएन Technician के CBT 2 एग्जाम से संबंधित। आप सबके मन में ये डाउट होगा कि part B में Normalization होना है या नहीं होना है, और अगर Normalization होता है तो cutoff पर क्या फ़र्क पड़ सकता है, Normalization के दौरान part B में कितने नंबर तक बढ़ सकते हैं और कितने ऐसे कैंडिडेट हैं अगर Normalization होता है तो उनको कितना फ़ायदा हो सकता है। इन सभी पॉइंटों पे आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। उससे पहले आपको एक जानकारी देना चाहेंगे कि अगर आप रेलवे ALP के Psycho test की तैयारी करने चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़ जाइएगा, क्योंकि हम यहाँ पे आपको Psycho test से संबंधित जितने भी बैटरी टेस्ट हैं उनकी स्पेशल ट्रिक्स और टिप्स को बताने वाले हैं, जिससे आप बहुत ही कम समय में अपने एग्जाम्स में उन सभी प्रश्नों को बहुत आसान तरीके से सॉल्व कर पाएंगे। और दोस्तों, अगर आपको Psycho test से संबंधित कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप इन दोनों वीडियोस को देख लीजिएगा। इन दोनों वीडियोस को देखने के बाद आपके मन में Psycho test से संबंधित कोई भी डाउट नहीं होगा। और Psycho test में जो है एक विजन प्रमाण पत्र भी लगना है, तो ये वाला वीडियो आप देख। तो अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि अगर part B में Normalization नहीं होता है तो cutoff पर क्या फ़र्क पड़ने वाला है। देखिए, अगर part B में Normalization नहीं होता है तो सबसे पहले अगर हम पीसीएम के कैंडिडेट की बात करें, अगर part B में Normalization नहीं होता है तो cutoff पर क्या फ़र्क पड़ने वाला है। तो देखिए, part B में अगर Normalization नहीं होता है और अगर हम अगर हम पीसीएम के कैंडिडेट की बात करें जो एसएनटी के लिए पोस्ट पर अप्लाई किए हुए हैं, उन कैंडिडेट्स में क्या स्थिति अभी हाल निर्मित हो रही है, तो उनके लिए part B में ऐसा देखा गया है कि लगभग 20% से 25% तक ऐसे स्टूडेंट हैं जो संभवतः part B को क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। इनमें से 20-25% ऐसे स्टूडेंट हैं और बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जो 1, 2 या 3 नंबर से जो है पीछे हो पा रहे हैं। ठीक है, पॉइंट से भी बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो पीछे हो रहे हैं। तो अभी देखा ये गया है कि पीसीएम से संबंधित जितने भी कैंडिडेट हैं उनके लिए cutoff तो हाई रहने ही वाला है, क्योंकि पोस्ट भी बहुत कम ही है और ये फाइनल उनके लिए एग्ज़ाम है, साइको जैसा टेस्ट उनके लिए तो होना नहीं है। तो यहाँ पर cutoff जो होगा वो पीसीएम के लिए काफ़ी हाई cutoff रह सकता है और ऐसा माना जाता है कि जनरल कैंडिडेट के लिए जो cutoff है वो 75 प्लस होगा, ओबीसी कैंडिडेट के लिए जो cutoff होगा वो 68 प्लस के आसपास होगा और इससे ज़्यादा भी हो सकता है। ये अभी हम रॉ मार्क्स पे बात कर रहे हैं, आफ्टर नेगेटिव मार्किंग आपकी हटा करके। ठीक है, इससे प्लस माइनस दो नंबर भी आप ले सकते हैं। और अगर एससी कैंडिडेट की बात करें तो ये संभवतः पैंसठ के आसपास या उससे भी कम होगा और एसटी कैंडिडेट की बात करें तो वो 60 प्लस के आसपास रह सकता है cutoff.
तो ये बात हुई हमारे पीसीएम कैंडिडेट के लिए जो एसएनटी के लिए अप्लाई किए हुए थे। अब हम आईटीआई कैंडिडेट की बात कर लेते हैं जो कि नॉर्म, जो उनके लिए पोस्ट थी Technician की, उनके लिए क्या कट ऑफ जो है उस पर फ़र्क पड़ने वाला है part B के Normalization नहीं होने पर। अगर यहाँ पे part B में Normalization नहीं होता है तो यहाँ पे जो कैंडिडेट की संख्या है वो लगभग 35% से भी ज़्यादा है जो कि part B में क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। अब अगर 35% स्टूडेंट जितने भी बैठे हुए हैं एग्ज़ाम दे रहे हैं उसमें से 35% स्टूडेंट तो यहीं पे बाहर हो रहे हैं, ठीक है। प्लस ऐसे भी कैंडिडेट हैं 10 से 15% ऐसे भी कैंडिडेट हैं जो कि पार्ट ए जो कि आपका मेरिट के लिए था और जिसमें नॉर्मल सब्जेक्ट आपके आए हुए थे, मैथ हुआ, रीजनिंग हुआ, बेसिक साइंस इंजीनियरिंग हुआ और current affair general knowledge type की क्वेश्चंस आए हुए थे, उसकी बात कर रहे हैं। तो 10% ऐसे स्टूडेंट हैं जो पार्ट ए में भी क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि पार्ट ए में भी रेलवे के द्वारा मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क तो तय किए गए थे कि जनरल के लिए 40% होगा, ओबीसी के लिए 30% होगा। पार्ट ए की बात कर रहे हैं यहाँ पे, part B मत समझ लेना इसको, ठीक है। और एससी के लिए 30% था और एसटी के लिए 25% था। तो 10% तो यहाँ पे ऐसे भी हैं कि जो पार्ट ए को ही क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, प्लस 35% ऐसे स्टूडेंट हैं जो पार्ट जो कि बी है उसको क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। अगर इन दोनों के आंकड़ों को हम मिला दें तो लगभग ऐसी स्थिति निर्मित आ रही है कि 40 से 45%, अनुमान के अनुसार 40 से 45% जो है वो अंदर ही नहीं जा पा रहे। अब बचा हुआ है 60% का आंकड़ा। तो इन्हीं 60% के कैंडिडेट के अंदर ही जो है मेरिट का जितना भी फ़र्क होगा या जो भी कह सकते हैं मेरिट के लिए जो भी जद्दोजहद होगी वो इन्हीं कैंडिडेट के लिए होगी। और आईटीआई के कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपको बता दें कि ये फाइनल एग्ज़ाम होगा Technician की पोस्ट पर, एलपी को अगर छोड़ दें तो अब यहाँ पे cutoff की स्थिति क्या हो सकती है। तो रॉ मार्क्स पे अगर हम बात करें तो लगभग जनरल कैंडिडेट के लिए 50 के आसपास ये रह सकता है, प्लस माइनस टू भी हो सकता है। और ओबीसी कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो ओबीसी के लिए लगभग ये जो स्थिति है वो 45 प्लस माइनस टू हो सकती है, ठीक है। और एससी कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो एससी के लिए ये 40 प्लस या उससे भी कम होगा, तो दो मार्क्स को कम या ज़्यादा आप मान सकते हैं। और एससी के बाद एसटी कैंडिडेट की बात करें तो ये लगभग हो सकता है अड़तीस प्रतिशत के आसपास, सॉरी अड़तीस प्लस माइनस टू के आसपास ये रह सकता है। अब हम बात कर लेते हैं ALP के लिए, और ALP post के लिए जितने भी कैंडिडेट हैं, आईटीआई हो, चाहे वो डिप्लोमा हो, चाहे वो बीटेक के कैंडिडेट हैं, इन सभी कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो ALP में क्या है कि अगर part B में Normalization नहीं हो रहा है तो बहुत सी ऐसी स्थिति यहाँ पे निर्मित हो रही है कि लगभग तीस प्रतिशत के आसपास जो स्टूडेंट हैं, जो कैंडिडेट हैं, वो part B को क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। अगर तीस परसेंट यहाँ पे part B को क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, प्लस दस परसेंट स्टूडेंट ऐसे भी कुछ हैं जो कि पार्ट ए को क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्थिति है वो लगभग चालीस परसेंट स्टूडेंट बाहर हो जाते हैं, अब बचते हैं साठ परसेंट स्टूडेंट, और इन्हीं साठ परसेंट कैंडिडेट पर जो है वो Normalization अगर नहीं हो रहा है तो बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो एक, दो या तीन से बाहर हो रहे हैं, part B की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, तो वो लोग यहाँ से बाहर हो जाएंगे। तो ये लगभग ऐसा आंकड़ा वहाँ पे हो सकता है कि बने अनुमान के अनुसार ऐसी स्थिति निर्मित भी हो सकती है। तो यहाँ पे अब cutoff क्या हो सकता है, इसकी अगर हम बात करें तो जनरल कैंडिडेट के लिए अगर हम बात करें तो जनरल कैंडिडेट के लिए ALP post के लिए जो cutoff हो सकता है वो लगभग हो सकता है अड़तालीस नंबर से प्लस माइनस दो आप ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ से जो है कैंडिडेट को आठ गुना कैंडिडेट को Psycho test के लिए जाना है, ठीक है। ओबीसी कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे उनके लिए लगभग ये स्थिति पैंतालीस प्लस माइनस टू के आसपास हो सकती है। और अगर एससी कैंडिडेट की बात करें तो एससी कैंडिडेट के लिए ये अड़तीस के पास ये जा सकता है प्लस माइनस, और एसटी कैंडिडेट की अगर बात करें तो एसटी कैंडिडेट के लिए ये पैंतीस प्लस माइनस टू हो सकता है। तो यहाँ तक तो भाई हमने बात की कि अगर Normalization नहीं हुआ तो cutoff क्या हो सकता है, इसका क्या अनुमान हो सकता है, कितने तक स्टूडेंट यहाँ पे जा सकते हैं। अब हम अगर यहाँ पे बात करें कि Normalization हुआ तो cutoff पर क्या असर होगा और किन लोगों को cutoff का फ़ायदा मिलेगा। जो Normalization होगा उसका फ़ायदा मिलेगा और वो part B के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। तो बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि पॉइंट फाइव ज़ीरो या उससे भी कम, या जो कि एक नंबर, दो नंबर या तीन नंबर, सो इन कैंडिडेट्स के लिए ये थोड़ी सी अगर Normalization हुआ तो इनके लिए बहुत अच्छी स्थिति हो सकती है। Normalization होगा अगर तो इनके लिए बहुत ही फ़ायदा रहेगा और ये लोग पार्ट ए के लिए part B में एलिजिबल हो जाएंगे और पार्ट ए के लिए मेरिट में जो है हो सकते हैं कि आ जाएं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अभी हाल की स्थिति क्या है, अगर Normalization नहीं हुआ तो वो तो हमने डिस्कस किया, और Normalization अगर होता है तो अगर पीसीएम कैंडिडेट के लिए बात करें तो जो part B के कैंडिडेट हैं जो कि एक, दो या तीन नंबर से भी पीछे हो रहे हैं तो वो लोग भी उम्मीद लगा सकते हैं, क्योंकि इतने मार्क्स तो Normalization में बढ़ ही जाएंगे, ठीक है। और दूसरी बात, कुछ लोगों के मन में ये डाउट है कि क्या Normalization होगा या नहीं होगा, तो Normalization डेफिनेटली होगा, हंड्रेड परसेंट Normalization होगा। जो शुरुआती नोटिफिकेशन में है उसमें बाकायदा लिखा हुआ है कि Normalization आपका हर स्टेज के एग्ज़ाम्स के लिए होना ही होना है। ऐसा तो है नहीं कि पार्ट ए एग्ज़ाम अलग ही तरीके से चल रहा है और part B के लिए अलग ही नियम बना दिए हैं।
ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर पार्ट ए में Normalization होता है तो part B में भी Normalization करना ही होगा उन्हें, और अगर ऐसा नहीं किया part B में तो ये ज़रूर दिक्कत दे सकता है। पर आप बिल्कुल मानिए कि सौ परसेंट इसके लिए Normalization होगा और होगा, ठीक है। अगर हम cutoff पे बात करें तो पीसीएम कैंडिडेट के लिए जो cutoff की स्थिति हो सकती है वो Normalization के बाद क्या होगा कि हो सकता है तीन से चार परसेंट जो स्टूडेंट हैं वो अंदर आ जाएँ और part B को क्वालिफाई करके अंदर आ जाएँ। और बहुत से ऐसे स्टूडेंट देखे गए हैं कि जो part B में क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन उनके पार्ट ए में बहुत अच्छे मार्क्स हैं। कुछ स्टूडेंट तो ऐसे हैं जिनके साठ प्लस तक भी मार्क्स हैं, ठीक है। ओवरऑल कैंडिडेट की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ना कि पीसीएम बल्कि सभी कैंडिडेट की बात कर रहे हैं। तो साठ प्लस भी मार्क्स उनके हैं, तो ये लोग भी अगर यहाँ पे तीन से चार परसेंट लोग अंदर आते हैं तो ये लोग, इन लोगों को ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। और अगर हम पीसीएम कैंडिडेट के लिए अगर बात करें तो पीसीएम के लिए जो cutoff हो सकता है वो Normalization के बाद और part B में Normalization के बाद जो स्थिति हो सकती है वो अस्सी, जो कि अस्सी प्लस पर भी जा सकती है, क्योंकि वो लोग भी यहाँ पे आ जाएँगे, ठीक है। प्लस माइनस दो कर सकते हो आप। ओबीसी कैंडिडेट के लिए ये जो आंकड़ा है वो छिहत्तर प्लस भी हो सकता है, टू माइनस आप प्लस कर सकते हैं। एससी कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो ये लगभग लगभग तिरसठ चौंसठ के आसपास भी प्लस माइनस टू ले सकते हैं आप। और एसटी कैंडिडेट की बात करें तो ये लगभग साठ प्लस माइनस टू के आसपास जा सकती है, ठीक है। अब अगर आईटीआई कैंडिडेट की हम बात कर लें, आईटीआई कैंडिडेट हैं जो Technician की पोस्ट के लिए, उनके क्या स्थिति निर्मित हो सकती है, तो उनके लिए भी जो है पाँच से छः परसेंट ऐसे स्टूडेंट हैं जो बिल्कुल बहुत ही कम मार्क्स से part B में पीछे हो रहे हैं। और अगर तीन मार्क्स तक भी part B में Normalization के दौरान बढ़ते हैं तो पाँच से छः परसेंट स्टूडेंट जो है वो वहाँ पे अंदर आ जाएँगे और फिर उनके बीच मेरिट में जो हो जो है वो एक बड़ी स्थिति निर्मित कर पाएँगे। तो आईटीआई के कैंडिडेट के लिए cutoff पे अगर हम बात करें तो ये पचपन प्लस भी हो सकता है, प्लस माइनस टू आप ले सकते हैं जनरल कैंडिडेट के लिए। ओबीसी कैंडिडेट के लिए ये जो है वो पैंतालीस प्लस माइनस टू ले सकते हैं आप। और एससी कैंडिडेट के लिए जो स्थिति होगी वो तैंतालीस प्लस माइनस टू भी हो सकती है। और एसटी कैंडिडेट के लिए जो होगी वो चालीस प्लस माइनस टू हो सकती है, ठीक है। अब अगर एएलपी के लिए हम बात करें, एएलपी के लिए, एएलपी के जो भी स्टूडेंट हैं उनमें भी लगभग यही स्थिति निर्मित हो रही है कि part B में अगर वो एलिजिबल होते हैं तो पाँच से छः परसेंट स्टूडेंट पार्ट ए के लिए अंदर आ जाएँगे। हो सकता है तीन से चार मार्क्स जो है वो Normalization में बढ़ जाएं part B में। और अगर इतने मार्क्स बढ़ते हैं, इससे ज़्यादा बढ़ने की बिल्कुल भी संभावना नज़र नहीं आ रही है कि तीन से चार से भी ज़्यादा बढ़ जाएं, तो इतने से ज़्यादा नहीं बढ़ सकते हैं। तीन मार्क्स तक आप मैक्सिमम मार्क मान सकते हैं कि इतने बढ़ सकते हैं नंबर। एएलपी के लिए अगर हम cutoff पे बात करें तो जनरल कैंडिडेट के लिए जो हो सकता है वो लगभग ऐसी स्थिति में cutoff जो तिरपन से ऊपर जा सकता है, या हो सकता है ये बावन तिरपन प्लस माइनस टू आप ले सकते हैं। और ओबीसी के लिए अगर हम बात करें तो ये पैंतालीस से ज़्यादा होगा, अड़तालीस तक चला जाएगा, ये दो प्लस माइनस ले सकते हैं आप। और एससी के लिए अगर हम बात करें तो ये लगभग पैंतालीस प्लस माइनस टू के आसपास हो सकता है। और एसटी कैंडिडेट के लिए बात करें तो ये लगभग बयालीस प्लस माइनस टू हो सकता है। तो ये बात हुई थी कट ऑफ से संबंधित कि Normalization हुआ तो क्या असर हो सकता है, Normalization नहीं हुआ तो क्या असर हो सकता है। तो दोस्तों इस संबंध में आपकी क्या राय है, आप क्या इस बारे में एनालाइज करते हैं, इसके लिए आप हमें वीडियोस के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि हम Psycho test से संबंधित आपके लिए वीडियो क्लासेस लाने वाले हैं। तो मिलते हैं हम नए वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कुछ और जानकारी, कुछ और क्लासेस के बारे में हम जानकारी क्लासेस लेकर जा रहे हैं। So thank you for watching this video.